नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने आपके YouTube channel पर। तो किसान भाइयों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इंदौर मंडी के प्याज के भाव के बारे में। आज किसान साथियों 7 दिसंबर 2020 हो चुका है और 7 दिसंबर 2020 को इंदौर मंडी में जो प्याज का भाव है वो क्या अपडेट होके आया है, क्या सबसे ज़्यादा आज तेज़ी देखने के आसार लग रहे थे, क्या देखने को मिली है या नहीं, क्या उठापटक चल रही है, क्या माहौल, कैसा माहौल देखने को मिल रहा है इंदौर मंडी में, तो सारी जानकारी सारी अपडेट के साथ बताऊँगा। और मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या आज जो मार्केट खुला है उसमें हल्की सी तेज़ी आई है या नहीं। तो किसान साथियों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है हमारा, अगर आप भी हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मैं अगली वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए किसान साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। अब हम आपको इस वीडियो में सारी जानकारी के साथ बताएंगे इंदौर मंडी का जो प्याज मार्केट है उसमें सबसे हाईएस्ट बोली क्या लगी है। तो किसान साथियों मैं आपको बता दूं, आज सबसे फर्स्ट बोली जो सबसे हाईएस्ट बोली है वो चौंतीस सौ रुपये तक के भाव में लग चुकी है। वहीं पर किसान साथियों जो सुपर क्वालिटी का प्याज है वो इकतीस सौ रुपये से लेकर तैंतीस सौ रुपये तक के भाव में बिक चुका है। वहीं पर किसान साथियों जो मीडियम क्वालिटी का प्याज है ये प्याज किसान साथियों चौबीस सौ रुपये से लेकर अट्ठाईस सौ रुपये तक के भाव में बिक चुका है। अब किसान साथियों बात करते हैं गोल्टा प्याज की। जो गोल्टा प्याज है किसान साथियों यह इक्कीस सौ रुपये से लेकर तेईस सौ रुपये तक के भाव में बिक चुका है। किसान साथियों अब बात करते हैं जो गोल्टी प्याज होता है यह किसान साथियों चौदह सौ रुपये से लेकर उन्नीस सौ रुपये तक के भाव में बिक चुका है आज इंदौर मंडी में। वहीं पर किसान साथियों जो खराब प्याज होता है यह चार सौ रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये तक के भाव में बिक चुका है। तो किसान साथियों ये है फाइनल अपडेट। शनिवार की अपेक्षा आज सौ रुपये की जो तेज़ी है वो देखने को मिली है, सौ दो सौ रुपये की जो तेज़ी है वो देखने को मिली है किसान साथियों। और आगे आने वाले दिनों में अच्छी खासी जो तेज़ी है उसके आसार लग रहे हैं।